जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। तो आज का वीडियो आप लोगों को क्यों देखना चाहिए, सबसे पहले ये बात आप लोग जान लो ध्यान से, क्योंकि आज का जो वीडियो होगा ना वो आप लोगों के Class 10th के science ka Chapter 1 का subjective होगा। और subjective में भी कौन सा subjective होगा वो सभी subjective देखेंगे जो आपके फाइनल एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है, जिसको Jac board ने 3 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार पूछा है, यानी कि हर बार रिपीट होता है। ऐसे ऐसे सवालों को आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, इसलिए आज का जो वीडियो होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों को। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए, हम इधर उधर से सवाल बताएंगे, उसके नंबर पे मत जाइएगा कि हम कहाँ से बता रहे हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वही सब बताएंगे आपको, ठीक है। आप सवाल को नोट करते चलिएगा, अगर आपके पास आंसर नहीं है तो आप आंसर को भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, कह रहा है आपसे संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये सवाल आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया है। और सवाल कहाँ से पूछा गया था, आधा पूछा गया था कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है, ठीक है। अगर पूरा सवाल आपके एग्जाम में आता है तो आपको यहाँ से पूरा आंसर लिखना होगा, अगर अधूरा सवाल आएगा तो आपको यहाँ से लिखना है, ठीक है। चलिए इसको पढ़कर सुना देते हैं आप लोगों को कि वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दोनों और प्रत्येक तत्व के परमाणु बराबर होते हैं संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। इसका आंसर हो गया यहाँ तक खत्म। दूसरा का जो आंसर है यहाँ से चालू है, ठीक है। तो जैसा क्वेश्चन रहेगा वैसा आपको आंसर करना है। अब यहाँ पर देखिए कह रहा है कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करना आवश्यक है। द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार द्रव्यमान ना बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, इसलिए रासायनिक अभिक्रिया में प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की कुल संख्या दोनों तरफ बराबर होनी चाहिए, इसलिए कि एक रासायनिक समीकरण को संतुलित करना आवश्यक होता है, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये सवाल 2023 के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया सवाल है, ठीक है। अब इस सवाल को ध्यान से देखिए, ये सवाल भी बोर्ड एग्जाम में आपका पूछा गया सवाल है। ये सवाल आपका पूछा गया था 2018 में। कब पूछा गया था? ये सवाल आपका 2018 में Jac board में आया हुआ सवाल है कि वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। तो वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को रेगमाल से रगड़ कर साफ किया जाता है ताकि मैग्नीशियम ऑक्साइड और मैग्नीशियम कार्बोनेट की जो परत है वो हट जाए, जो वायुमंडलीय ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया के फलस्वरूप रिबन पर बना था, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिए। नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं।
अब इस सवाल को ध्यान से देखिएगा आप लोग। ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया का क्या अर्थ है, उदाहरण के साथ आपको बतानी है, ठीक है। क्या है सवाल? ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रियाओं का अर्थ आपको बताना है। ये सवाल आपके आया था 2010 में। कब आया था? 2010 में बोर्ड एग्जाम में पूछा गया सवाल है। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है आपसे कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वो अभिक्रिया है जिसमें उत्पाद के साथ साथ ऊष्मा का उत्सर्जन होता है, यानी ऊष्मा बनती है, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। एग्जाम्पल दे दिए यहाँ पे सी एच फोर का ओ टू के साथ अभिक्रिया कराया तो C O two H two O और प्लस ऊष्मा निकला यहाँ पे, ठीक है। तो ऊष्माशोषी अभिक्रिया वो अभिक्रिया जिसमें अभिकारकों, ठीक है, अब आइए ऊष्माशोषी अभिकारकों को तोड़ने के लिए ऊष्मा या अन्य किसी प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसे ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं, यानी कि उसमें ऊर्जा खपत हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऊर्जा के लिए क्या लिया, सूर्य का प्रकाश लिया और यहाँ से ऊर्जा, यहाँ पे कोई भी ऊर्जा नहीं निकला, ठीक है। तो ये वाला एग्जाम्पल आपको देना होगा लास्ट में, ठीक है ना। तो इसको आप लोग ध्यान से समझ लेना। अब आइए नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं हम लोग। इस सवाल को ध्यान से देखिएगा आप लोग, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है कि ऑक्सीजन के योग एवं ह्रास के आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए। प्रत्येक के लिए दो दो उदाहरण देना है आपको, दो उदाहरण देना है। जैसे कि उपचयन के बारे में आपको बोलेगा तो उपचयन का आपको जो परिभाषा लिखना होगा और दो एग्जाम्पल देना होगा। तो किसी अभिक्रिया में ऑक्सीजन की वृद्धि उपचयन कहलाता है, यानी कि वहाँ पे ऑक्सीजन जो क्या होगा, वृद्धि होने का क्या मतलब होगा, ऑक्सीजन जुट जाएगा। जैसे कार्बन में ऑक्सीजन को मिलाएं तो सी ओ टू बन गया, कार्बन जुट गया उसमें, तो ये क्या हो गया, उपचयन अभिक्रिया। कॉपर में ओ टू मिला गया तो सी ओ यू हो जाएगा, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, उपचयन अभिक्रिया। तो जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन सटेगा समझ जाइए वो उपचयन अभिक्रिया है। अपचयन में क्या होगा, अपचयन अभिक्रिया में ठीक उसका उल्टा होगा, अभिक्रिया में ऑक्सीजन का ह्रास होता है, यानी ऑक्सीजन टूटेगा, ठीक है, टूट कर अलग हो जाएगा, तो इसे अपचयन कहते हैं। जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड में क्या है, ऑक्सीजन सटा हुआ है लेकिन एच टू क्या किया, इससे ले लिया, कार्बन को अलग कर दिया, तो यहाँ पे बच गया सी ओ, एक यहाँ पे दो अणु था, देखिए एक इसमें चला गया, एक इसमें चला गया, टूट गया ना, तो ह्रास हुआ। अब देखिए यहाँ पे सी यू ओ है, इसके बाद हाइड्रोजन का अभिक्रिया कराएंगे तो कॉपर अलग हो गया, एच टू ओ जल बन के अलग हो गया, यानी कि इस यहाँ पर भी ह्रास हो रहा है, तो ये अपचयन हो जाएगा। बात समझ में आया? उपचयन और अपचयन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये सवाल आपका, आपका हाल ही के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था, ये 2019 में, ठीक है, ये सवाल आपका 2019 के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया सवाल है। अब ये वाले सवाल को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर थोड़ा ना चेंजिंग किया गया था। क्या चेंजिंग किया गया था, जैसे सवाल में आपको बोला है कि निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित समीकरण दीजिए, यानी कि आपको ये क्वेश्चन देगा और उसके लिए आपको ये वाला समीकरण लिखना है, फिर ये क्वेश्चन देगा, फिर ये समीकरण लिखना है, फिर ये क्वेश्चन देगा, फिर ये समीकरण लिखना है। ये तो आपका सवाल है, आपको, आपको भी समझ में आ रहा है। लेकिन 2023 के बोर्ड एग्जाम में क्या किया वो आप समझिए। 2023 के बोर्ड एग्जाम में क्या किया, ये वाला नहीं दिया, केवल और केवल ये वाला दिया आपको, ठीक है। और देने के बाद बोला इसको बैलेंस कर लीजिए। बैलेंस करने का मतलब यहाँ से दो हटा दिया, यहाँ से तीन हटा दिया था, ये दो हट गया था, ये दो हट गया था, ये तीन हट गया, ये दो हट गया, यानी सब कुछ हटा करके आपको बैलेंस करने के लिए दिया था इक्वेशन को। बात समझ में आई? मेरा, मेरा कहने का क्या मतलब है, यानी ये सब नहीं दिया था, डायरेक्ट इसको लिख करके दिया आपको, बोला इसको संतुलित कीजिए, यानी इसको बैलेंस कीजिए। तो देखिए बैलेंस करने का क्या मतलब होता है, ठीक है, हम आपको समझाते हैं, ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, कह रहा है कि हाइड्रोजन का जो है क्लोरीन के साथ अभिक्रिया कीजिए। तो आप हाइड्रोजन के लिए क्या फॉर्मूला लिखोगे, एच टू प्लस लिख दो। क्लोरीन के लिए क्या लिखोगे, सी एल टू, सबका फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। फिर क्या बोला, हाइड्रोजन क्लोराइड लिखिए। हाइड्रोजन क्लोराइड का मतलब क्या होता है, एच सी एल। ये आपको समझ में आ गया, इतना क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे दो गो हाइड्रोजन आपको दिख रहा है, यहाँ पे क्लोरीन दो गो दिख रहा है, तो यहाँ पे तो एक एक गो हाइड्रोजन है और एक एक गो क्लोरीन है, तो ये भी दो गो होना ना चाहिए, तो आगे में दो लगा दो। तो जैसे ही आप आगे में दो लगाओगे तो दो हाइड्रोजन बन गया, दो क्लोरीन बन गया, दो हाइड्रोजन दो क्लोरीन, ये बैलेंस हो गया। देखिए यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है ना, बैलेंस करके, बात समझ में आया कि नहीं? तो ऐसे ही आप लोगों को वहाँ बैलेंस करना होता है, बात ठीक है, क्लियर हो गया सभी को। चलिए दूसरा दिखाते हैं आप लोग को। दूसरा क्या बोला है, बेरियम क्लोराइड। तो बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला रट लीजिएगा, क्या होता है, B A C L two, ठीक है, plus aluminium sulphate. Aluminium sulphate का क्या होगा, ए एल टू, ठीक है, उसके बाद क्या है, एस ओ फोर, ठीक है, थ्री, ये एल्युमिनियम सल्फेट का फॉर्मूला है। इसके साथ अभिक्रिया क्या, अब बना क्या, बेरियम सल्फेट। क्या बना, बेरियम सल्फेट। इसका क्या फॉर्मूला होता है, B A S O four, ठीक है, बेरियम सल्फेट बन गया। और क्या बना, एल्युमिनियम क्लोराइड। एल्युमिनियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होगा, A L C L three बन गया। अब ध्यान से देखो यहाँ पर, यहीं पर आपको क्लियर हो जाएगा कि बाबू आप जब बैलेंस करने के लिए इसको जब ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एल्युमिनियम दो गो है, तो जैसे एल्युमिनियम दो गो है यहाँ पे आप दो लगा दो, तो जैसे यहाँ पे दो लगाए तो दो एल्युमिनियम हो जाएगा, ठीक है। अब दो गो एल्युमिनियम हुआ हुआ, लेकिन यहाँ पे क्लोरीन उसके साथ छः गो हो गया, तो छः गो हो गया तो यहाँ पर भी क्लोरीन तीन लगाओगे तो तीन दूना छः क्लोरीन हो जाएगा, लेकिन बेरियम भी तो तीन हो गया, लेकिन बेरियम तीन हो गया तो बेरियम के आगे तीन लगा दो तो थ्री बेरियम तीन बेरियम हो गया। बात समझ में आई सभी को। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ पे जो है आपका चार तिया बारह को सल्फेट है, ये गुना में है ना, चार तिया बारह और ये तीन चौके कितना हो जाएगा बारह, तो बारह सल्फेट हो गया। यानी टोटल आप लोगों का जो है क्या हो गया, बैलेंस हो गया, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब देखिए यहाँ पर लास्ट वाला, इसको समझिए। अभी तक अगर आपने नहीं समझा तो ध्यान से समझ लीजिएगा। क्या बोला है, सोडियम। सोडियम का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। सोडियम का फॉर्मूला होता है एन ए प्लस, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका जल, जल का क्या होता है एच टू ओ, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, दोनों फॉर्मूला हमने लिख लिया। पहले बोला सोडियम का तो सोडियम लिख दिया, फिर बोला जल का तो जल का फॉर्मूला लिख दिए हम लोग। अब क्या बोलता है, अब बोलता है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाइए। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला याद रहेगा आपको तब ना, एन ए ओ एच लिख लिए। लिखने के बाद बोला एगो जलो बनेगा, कहाँ पे है, नहीं ज, हाँ हाइड्रोजन निकलेगा, तो हाइड्रोजन का फॉर्मूला तो आपको याद है कि एच टू होता है भैया। चलो इतना करने के बाद अब बैलेंस इसको करना होगा, ठीक है। बैलेंस कैसे होगा, ये आपको ये दिया रहेगा एग्जाम में, बोलेगा इसको बैलेंस करके दिखाइए। अच्छा दिखा देते हैं, टेंशन का है ओकरा में। अब देखो यहाँ पे एक बैलेंस करने का ये दो ही तरीका है। आप देखो यहाँ पे दो गो हाइड्रोजन यहाँ दिख रहा है, एक गो हाइड्रोजन यहाँ दिख रहा है, तीन ठो हाइड्रोजन है, इनने दो गो हाइड्रोजन है, तो दो तीन कभी नहीं होगा, या तो चार होगा तो इसको हम चार बना सकते हैं, ठीक है। कैसे बना सकते हैं, यहाँ पे दो लिखेंगे तो चार बन जाएगा, चार गो हाइड्रोजन हो जाएगा। चार हाइड्रोजन के लिए यहाँ पे दो लगाएंगे तब ना दो ठो हाइड्रोजन और दो ठो हाइड्रोजन मिलकर चार गो हाइड्रोजन होगा। जब एन ए दो लग गया तो ये एन ए क्या हो गया, दो गो सोडियम हो गया, तो यहाँ पे दो लगाओ, दो सोडियम हो जाएगा। ऑक्सीजन क्या गो बचा, दो गो, क्या दो के साथ ही दो गो ऑक्सीजन, तो यहाँ से भी दो गो ऑक्सीजन। यानी देखो बहुत सारा टीचर ना आप लोग को फॉर्मूला से बताएगा, हम ऐसे आपको मेंटली बता रहे हैं, मेंटली इसको बैलेंस करना सीखिए, काफ़ी जल्दी आप बैलेंस कर पाओगे, ठीक है। चलिए आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपना नाम और अपने ज़िला का नाम जरूर टाइप कीजिएगा, हम नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम लेंगे, ठीक है। Thank you very much.